दोस्तों आज के इस विडिएयो के अंदर मैं आपको बताऊगा का आपको अपनी पर्सनल इंस्टेग्राम प्रोफाइल को कैसे बदल सकते है एक बिजसनस प्रोफाइल के अंदर तो यह रही मेरी profile TechDishum नाम से अगर आपने चेक नहीं किये तो आप कर सकते हैं लिंक आपको निचे description में मिल जाएगी तो नीचे आपको email का button मिल जाता है और भी buttons आप add कर सकते हैं तो यह एक business profile है अब यह केसे करते हैं तो उसके लिए मैंने एक नया account create किया है अपने Instagram पे यह रहा KNK Network नाम से आपको जस्ट बताने के लिए एक demo बताने के लिए तो यह एक personal profile है तो अगर आप edit your profile में जाते हैं तो यहाँ पे आपको थोड़े पूट options मिल जाते हैं और नीचे मिलता है try Instagram business tool यहाँ से भी आप कर सकते हैं बाट मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ आपको उपर जो dot three dots दिख रहे हैं उसके बाद मैं आपको find out करना है कि switch to business profile एक link तो यह रहा option अगर आप नीचे आते हैं तो आपको option मिल जाता है यह रहा switch to business profile उसके आपको क्लिक करना है उसके बाद मैं आपको continue करना है simply यहाँ पर आपको features बताएगा कि आपको क्या-का features मिलते हैं business profile के अंदर तो यहाँ पर आप continue करते रही है तो guys अगर आपने मेरे Instagram account को अपर तक follow नहीं किया है तो उसके लिए आपको login करना होता है अपने Facebook profile के अंदर तो अगर आपने page create नहीं किया है तो कर लीजिए login करने के बाद में आपको यहाँ पर continue करना होता है permission को continue करने के बाद में आपको सारे pages के list आ जाती है जो भी आपने बना है अपनी Facebook profile के through तो जो भी page है इस business का वो select कर लीजिए जिसके मैंने select किया हुआ select करने के बाद में आपको उपर जो arrow का निशान है उस पर click करना है जिसके through आप continue कर सकते हैं तो हमें जाना है आगी की step पर तो click कर लीजिए arrow पर click करने के बाद में आप यहाँ पर email आपके पिछले साथ दिन के अंदर आये हैं कितने impressions आये हैं तो ऐसे जो है आप business profile जो है बना सकते हैं Instagram के अंदर और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि settings भी आपको काफी सारी मिल जाती है काफी extra settings मिल जाती है जो आप चेक कर सकते हैं आप अपने post को जो है particular post को आप boost कर सकते हैं कि promote कर सकते हैं तो काफी सारा options है काफी detail के अंदर है मैं आपको recommend करता हूँ कि अगर आप एक YouTuber है तो आप अपनी profile को business profile कर लिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे Instagram profile को follow नहीं किया है मैं आपको reply जरूर दूगा जोस्तों आप बात करते हैं कि आप अपने Instagram के अंदर कितने accounts चला सकते हैं तो आप multiple accounts चला सकते हैं मालन जी कि आपका एक public profile भी है और आपने एक नया account भी बनाया है Instagram पे तो आप दोनों चला सकते हैं जिसके अंदर मुझे दूसरा account भी मिल जाता है या फिर add account करके आप कुछ नया account भी add कर सकते हैं कितने भी account आप add कर सकते तो यह मुझे काफी अच्छा feature लगा है तो आप लोग भी try कर सकते हैं दोस्तों और इस वीडियो के अंदर इतना ही था विल दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को like कर लीजे एम करते हैं 100 likes का और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो आगे भी लाता रहूँगा दोस्तों में गर आपको मिलता हूँ अगले एक चैनल इंग वीडियो में तब तक के लिए have a good day bye bye and stay safe